जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nifty and BANKNIFTY में और आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से मार्केट में फर्स्ट हाफ में एक अच्छा खासा फॉल nifty में और nifty आईटी ने उसको लीड किया। सेकेंड हाफ में रिकवरी, लेकिन वो रिकवरी केवल बैंकिंग स्टॉक्स और स्पेसिफिकली प्राइवेट सेक्टर बैंक्स तक ही सीमित रही। तो किस तरीके से कल जो BANKNIFTY की वीकली एक्सपायरी है उसको हम लोग प्लान कर सकते हैं। ये जो आईटी वर्सेस बैंकिंग स्टॉक्स का एक डाइवर्जन जो क्रिएट हो चुका है वो किस हद तक जो है वो ज़्यादा और बढ़ सकता है, या फिर nifty क्या फाइनली कैचअप करता हुआ हम लोगों को यहाँ पे दिखाई देगा, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं लगभग वन थाउजेंड लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ अगर हम बात कर लेते हैं ग्लोबल मार्केट्स की, तो आज बिल्कुल भी अपने को ग्लोबल सपोर्ट अभी तक तो नहीं है, क्योंकि जिस वक्त मैं ये वीडियो बना रहा हूँ लगभग पचास साठ पॉइंट नीचे डाउ जोन्स, एक सौ तीस पॉइंट नीचे नैस्डैक हमें दिखाई दे रहा है। यूरोपियन बाज़ारों की बात करता हूँ तो वहाँ पे भी तीस से चालीस पॉइंट की गिरावट, और एशिया में हांगकांग लगभग पौने तीन परसेंट नीचे जो है वो बंद हुआ था। तो एशिया आपको नहीं दिख रहा तेज़ी, आपको यूरोप में तेज़ी नहीं दिख रही, आपको यूएस के फ्यूचर्स में तेज़ी नहीं दिख रही। तो ये सारी चीज़ें होने के बावजूद अगर आप देखो तो हमारे बाज़ार ने डिसेंट ही परफॉर्म किया है, क्योंकि बैंक्स तो हरे में हैं, बैंक जो nifty है वो पचास पॉइंट नीचे है, वो भी तब जब पूरा आईटी सेक्टर जो है वो लगभग 600 पॉइंट नीचे। और कल हम इस चीज़ का ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके थे कि thirty seven three hundred and ninety five, thirty seven thousand four hundred एक बहुत मैसिव सपोर्ट है। आपने देखा मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे सपोर्ट लिया हुआ था, इसको आईटी ने तोड़ दिया है और इसको ट्रिगर आई थिंक ये कल ही खबर जो है लोगों के हाथ लग गई थी, इंसाइडर्स जिसे बोलते हैं, तभी कल ही आईटी सेक्टर में स्टॉक्स में सेलिंग आनी स्टार्ट हो गई थी और वो सेलिंग आज एग्जैजरेट हुई कि सीएलएसए ने डाउनग्रेड कर दिया है टीसीएस और एचसीएल टेक को और इसको सेल रेटिंग जो है वो दे दी है। सीएलएसए एक रेटिंग एजेंसी है, रेट करते रहते हैं जनाब, तो इन्होंने जो है जो बोलते हैं ना आईटी सेक्टर्स की कंगाली में आटा गीला वाली चीज़ हो गई, और पहले ही बहुत बुरी हालत जो है हो रखी थी आईटी स्टॉक्स की, पिछले कुछ दिनों से मूव नहीं कर रहे थे, इतने तेज़ मार्केट में भी मोमेंटम नहीं था और इन्होंने डाउनग्रेड करके और समस्या बढ़ा दी।
अब आगे के लिए क्या, अगर मैं एक घंटे का टाइम फ्रेम nifty आईटी का लगाता हूं तो हम लोग एक क्रिटिकल सपोर्ट के पास पहुंच गए हैं। क्रिटिकल सपोर्ट ये क्यों है? क्योंकि अगर आप देखो इस एरिया पे बाजार ने बहुत ज़्यादा समय तक जो है सपोर्ट लेने की कोशिश करी है। ये कौन सा छत्तीस चार सौ से लेकर छत्तीस छः सौ, ये 200 पॉइंट की रेंज आपके लिए बहुत क्रिटिकल जोन है nifty आईटी के लिए एज अ सपोर्ट। तो अगर इसे रुकना है तो इसके पास परफेक्ट जगह आ चुकी है रुकने के लिए, आईटी स्टॉक्स को नीचे गिरने के लिए। दूसरी एक चीज़ बहुत इंटरेस्टिंग आज के दिन हुई है कि इतना मार्केट में अगर पैनिक था, आप स्मॉल कैप देख रहे हो सवा परसेंट नीचे, मिड कैप में जो है वो पॉइंट थ्री परसेंट की जो गिरावट हमें देखने को मिल रही है, उसके बावजूद इंडिया विक्स में बहुत बड़ी गिरावट है। इसका मतलब क्या है, बाजार वॉलेटिलिटी को जो है उतनी तवज्जो इस वक्त नहीं दे रहा है जितना तवज्जो शायद लोग और या जिनका व्यू बियरिश है वो लोग दे रहे हैं। तो ये चीज़ हम लोग को एक बाजार ने सेंस दिया है कि बाजार इस मंदी को, इस प्रॉफिट बुकिंग को अभी तक उस नज़रिए से नहीं देख रहा है, उस फियर फैक्टर से नहीं देख रहा है जिस फियर फैक्टर से शायद और लोग या रिटेल देख रहा है अभी तक, वो बाजार में पैनिक अभी तक नहीं है। तो अब अपने को क्या करना है nifty बैंक की एक्सपायरी में, ठीक है। सबसे पहले आपको करना है टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको रोज डेली अपडेट्स, लेवल्स वगैरह दे देता हूँ, न्यूज़ वगैरह दे देता हूँ, तो वो सुबह आपके काम आ जाता है। सुबह पूरे दिन के लेवल्स जो होते हैं वो आप रेंज प्ले कर सकते हैं उससे, और ब्रेकआउट ब्रेकडाउन्स जो है वो प्ले कर सकते हैं। तो ये फ्री ग्रुप है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। 94,000 से ज़्यादा मेंबर्स, आप लोग का बहुत ज़्यादा प्यार एंड सपोर्ट अपने पास मिल ही रहा है। तो यहाँ पे मैंने आप लोगों को जो भी इंपॉर्टेंट लेवल्स दिए थे उसमें मैंने आपको एक चीज़ नोटिस करवाई थी अराउंड साढ़े दस के आसपास कि nifty एंड फाइनेंशियल्स में एक डाइवर्जेंस है और BankNifty और फाइनेंशियल स्ट्रॉन्ग है। अगर आईटी थोड़ा सा भी स्टेबलाइज हुआ, यहाँ पे हम रिवर्सल की तो बात ही नहीं कर रहे हैं, हम आईटी रुका, आईटी गिरना रुकेगा तो ही मार्केट बढ़ जाएगा, क्योंकि बैंक एंड फाइनेंशियल्स में बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ सुबह से ही दिख रही थी और वही चीज़ हमें दिखाई दी सेकेंड हाफ में। बैंकिंग एंड फाइनेंशियल्स में क्या ज़बरदस्त मोमेंटम जो है वो आता हुआ दिखाई दिया अराउंड बारह सवा बारह के आसपास। तो ये एक बहुत अच्छा मोमेंटम हुआ। और अच्छी चीज़ क्या हुई है ना, BankNifty ने ब्रेकआउट तो किया, ये एक ट्रेंड लाइन जो जोन था उसका ब्रेकआउट किया, यहाँ पे एक गैप एरिया था forty seven five hundred six hundred का, इसका ब्रेकआउट किया। उसके बाद इस ब्रेकआउट के ऊपर अच्छी चीज़ ये हुई कि प्रॉफिट बुकिंग आ रही थी फाइनेंशियल्स में, बट बैंक्स जो प्राइवेट सेक्टर वाले थे उन्होंने इसके ऊपर होल्ड किया है। ये सबसे बड़ी बात है मेरे लिए।
आ, कल के लिए अगर आप देखो तो nifty का पुट कॉल रेशियो 1.15 है एक्सपायरी परसों इसकी, बट कल जो BANKNIFTY की एक्सपायरी है 6 मार्च को 1.26 का पुट कॉल रेशियो है। इसका मतलब पुट राइटिंग जो है वो अच्छी खासी BANKNIFTY में हुई हुई है। हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो कॉल का बना हुआ है वो 49,000 पे है। बहुत सरप्राइजिंग चीज मेरे को दिखाई दे रही है एक्सपायरी से पहले कि 49,000 पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो है वो BANKNIFTY का बना हुआ है, जो कि जो है चीज दिखा रहा है कि अभी कॉल राइटर बैंक्स में पास की राइटिंग करने के लिए डेफिनेटली थोड़ा अवॉइड ही कर रहे हैं, थोड़ा प्रेशर में है। तो हम किस तरीके से प्ले करेंगे, सबसे पहले बैंक्स की ही बात कर लेते हैं। जब तक आप BANKNIFTY में चवालीस हजार चा-, सैंतालीस हजार चार सौ पचास इसके नीचे नहीं जाते हैं तब तक आप स्ट्रांग हैं, ठीक है। सैंतालीस, फोर्टी सेवन फोर फोर्टी के नीचे आप जाते हैं तो forty seven thousand four, two hundred and forty और फोर्टी सेवन थाउजेंड फिफ्टी का लेवल हम लोगों को देखने को मिलेगा। ऑन द अपसाइड में आज का जो हाई होगा फोर्टी सेवन, सेवन थर्टी, इसके ऊपर अगर बाजार निकलता है तो 48,000 तक की जर्नी हम दोबारा से एक कंटिन्यू जो है वो हो सकती है, या फिर सपोर्ट लेके दोबारा बाजार ऊपर जाने की कोशिश कर सकता है। तो ये हमारे दोनों साइड के लेवल्स हमारे पास तैयार रहेंगे। nifty की अगर मैं बात करता हूं तो nifty में भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज हम लोग देख रहे हैं कि इतनी उठापटक 600 पॉइंट आईटी नीचे होने के बावजूद, ग्लोबल इतना नीचे होने के बावजूद nifty 50 पॉइंट नीचे है, तो ये इनहेरिट स्ट्रेंथ जो है वो डेफिनेटली बाजार की दिखा रहा है, ठीक है। ओवरऑल स्ट्रेंथ जो है वो बाजार की इस वक्त दिखा रहा है कि आज थोड़ा बाजार कोशिश कर रहा है आउट परफॉर्म करने की ग्लोबल पीयर्स को। अब रात को भाई अमेरिका पूरा कोलैप्स ही हो जाए, नैस्डैक 300-400 गिर जाए, डाउ 500 गिर जाए, तो फिर तो हम कुछ कह ही नहीं सकते, फिर तो ये दो सौ, डेढ़ सौ नीचे खुले गई। बट इतनी वीकनेस के बावजूद जो इसने रेजिलियंस दिखाया है वो डेफिनेटली काबिल तारीफ है। तो उसको अगर अपने को प्ले आउट करना है तो अपना लेवल क्लियर है, बाईस चार सौ चालीस, बाईस चार सौ साठ, ये रेंज के ऊपर अगर ये मार्केट निकलता है तो बड़ा ब्रेकआउट हो जाएगा, आप इसकी तैयारी रखिए। ये चाहे आप गैप अप से निकालते हैं, ये चाहे आप इंट्राडे निकालते हैं, बट बाईस चार सौ चालीस, बाईस चार सौ साठ अगर ऊपर की साइड ब्रेकआउट होता है तो हम लोगों को एक बहुत बड़ा ब्रेकआउट ऊपर की साइड डेफिनेटली मिलेगा, जिसके टारगेट्स मिनिमम जो है 22,630 के हम लोग लेके चलेंगे एक्सपायरी तक, मिनिमम की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। ऑन द डाउन साइड में सपोर्ट हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट होगा वो होगा आज का लो, वो हमारे लिए निकल के आता है लगभग 22,275 का। प्रीवियसली भी इस एरिया पे थोड़ा स्विंग बना था, आज के दिन भी स्विंग बना है, तो डबल स्विंग हो चुका है, तो 22,275 आपके लिए लोअर साइड पे एक सपोर्ट है। तो ये एक ब्रॉडर रेंज है। अब ब्रॉडर रेंज को कैसे आप प्ले कर सकते हो, अगर हाईएस्ट पॉइंट पे जाता है, मान लीजिए कहीं इधर जो है वो बाजार जाता है या लोएस्ट पॉइंट पे जाता है, यहाँ पे आप देखिए प्राइस क्या जो है वो आ, एक्शन बना रहा है। मतलब action in the sense price action को अगर सिंपल भाषा में समझिए कि किस तरीके के पैटर्न्स जो है यहाँ पे बनने की कोशिश हो रही है, कैंडल्स फॉर्मेशन क्या हो रहे हैं। आप यहाँ पे देख रहे हैं क्लियर कट हैमर फॉर्मेशन बना है, 15 मिनट टाइम फ्रेम का हैमर बना है और उसके बाद बहुत अच्छा एक ऊपर का साइड का ट्रेंड मिला। तो इस टाइप का अगर कोई कैंडल सपोर्ट पे बनता है तो आप यहाँ पे दोबारा से एक बाय की इनिशिएशन, बाय का जो इनिशिएशन है वो कर सकते हैं अगर मार्केट नीचे की तरफ आता है तो, और ऊपर की साइड की जर्नी हम लोग दोबारा से कंटिन्यू करेंगे। बट ब्रॉडर रेंज यही रहेगी, बड़ा रेंज ब्रेकआउट इस रेंज के ऊपर या नीचे गैप अप या गैप डाउन खुल के भी होता है तो भी हो जाएगा। तो इस चीज का हमें डेफिनेटली इंतजार रहेगा कि फाइनली कब ये रेंज से बाहर मार्केट निकलता है। 2-3 दिन की रेंज ऑलरेडी बन चुकी है। होपफुली कल एक अपने को ट्रेंडिंग डे मिले और एक बेहतर ट्रेडिंग डे आपके लिए हो। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।